Hi everyone, welcome to my YouTube channel Bismillah Diaries. तो गाइस आज का वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज मैं कनाडा की एक यूनिवर्सिटी के साथ आ चुकी हूँ, उसकी एक सर्टिफिकेट के साथ भी। एक कोर्स अगर आप लोग करते हो तो आप लोगों को दो सर्टिफिकेट्स मिलती है। जिस यूनिवर्सिटी के बारे में आप लोगों को बताने वाली हूँ उस यूनिवर्सिटी का नाम है अथाबास्का यूनिवर्सिटी, जो कि Canadian university है। तो गाइस सारा प्रोसेस बताऊंगी, सर्टिफिकेट का क्या प्रोसीजर है, सारा इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाली हूँ। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर आप पहली बार मेरी चैनल पे विज़िट करें तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, रेड बटन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको ऐसी डिफरेंट अपडेट्स के बारे में पता चले। तो गाइस सेपरेट लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो गाइस इस वेबसाइट पे आप लोगों को बहुत सारे ऐसे पेड कोर्सेज मिलेंगे। तो मैं सिर्फ freecourses के बारे में बात करने वाली हूँ, प्लस सर्टिफिकेट्स के बारे में बात करने वाली हूँ। तो जो भी freecourses है उसके लिंक्स मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी है। टोटल चार कोर्सेज के लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने दिए हैं, वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हो। तो पहला वाला कोर्स है, आप यहाँ देख सकते हो ब्लेंडेड लर्निंग प्रैक्टिस का कोर्स। इस टाइप का कोर्स आप यहाँ देख रहे हो। तो जो ही आप नीचे स्क्रॉल करोगे आप यहाँ देख सकते हो, इसके लिए सिर्फ आप रजिस्टर कर सकते हो। अभी बेसिकली जो ये कोर्स है ये स्टार्ट होगा सेवेंथ ऑफ फेब्रुवरी से लेकर सिक्स्थ ऑफ मार्च तक। ओके, फोर वीक्स का कोर्स है ये। अभी आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, रजिस्ट्रेशन इसकी अभी ओपन है। मैं आप लोगों को अभी रजिस्ट्रेशन कर करके भी दिखाऊंगी कि कैसे आप लोगों को रजिस्टर करना है इस कोर्स के लिए। आप यहाँ नीचे स्क्रॉल करके देख सकते हो, सर्टिफिकेशन पे आप देख सकते हो कि certificates of participation and completion available at no charge. मतलब आप लोगों को इस सर्टिफिकेट के लिए, इस Canadian university की सर्टिफिकेट जो ये प्रोवाइड कर रही है कोर्स, इसके लिए आपको कोई भी पैसा नहीं देना पड़ेगा। ऑल राइट, आप सिर्फ इसके लिए अभी रजिस्टर कर सकते हो, बाद में आप सर्टिफिकेट भी ले सकते हो। प्लस आपको दो सर्टिफिकेट प्रोवाइड की जाएगी, certificate of participation plus certificate of completion. All right, इसी तरीके का आप दूसरा कोर्स भी यहाँ पे देख सकते हो कि ये भी अथाबास्का यूनिवर्सिटी की तरफ से है, Canadian university की तरफ से, जिसके लिए आपको कोई पे नहीं करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ये कोर्स मिल रहा है, प्लस सर्टिफिकेट भी मिल रही है। तो यहाँ पे जो रजिस्ट्रेशन है वो ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ फेब्रुवरी तक आप कर सकते हो। फाइन, तो आप लोगों का ट्वेंटी फाइव आवर्स का ये कोर्स है, ट्वेंटी फाइव आवर्स का, तो पर वीक आपको पाँच घंटे इस कोर्स के लिए देने हैं। फाइन, तो सिर्फ खाली आप अभी रजिस्ट्रेशन कर सकते हो इन कोर्सेज़ के लिए। तो यहाँ पे आप मॉड्यूल्स भी देख सकते हो, कौन कौन सा मॉड्यूल है इस वाले कोर्स में, आप यहाँ पे चेक करके देख सकते हो। तो गाइज़ इसी तरह ये तीसरा कोर्स भी है, आपको इसके लिए रजिस्ट्रेशन करनी है। तो बाकी ये टोटल चार कोर्सेज है जो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में इनकी लिंक दे दी है, वहाँ पे आप चेकआउट इनके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। ऑल राइट, तो गाइस चलिए मैं दिखाती हूँ आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है, क्या क्या आप लोगों को डिटेल्स फिलअप करनी है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। जैसे यहाँ पे है एक कोर्स, बताती हूँ ब्लेंडेड लर्निंग प्रैक्टिस का कोर्स। तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिख रहा है रजिस्टर इन बीएलपी। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद तो यहाँ पे गाइस आप लोगों को कुछ फिल करने हैं, बेसिक डिटेल्स फिल करनी है, जैसे कि योर ईमेल आईडी, फाइन, यहाँ पे अपना अपने ईमेल आईडी दीजिए, age as of seventh of February 2021, okay, gender fine, country कौन सी है, एजुकेशन लेवल कौन सा है, कॉलेज डिप्लोमा और bachelors degree and so on. यहाँ पे आप uh, कोई भी एजुकेशन लेवल क्या है आप लोगों का, यहाँ पे आप वो फिलअप कर सकते हो। Affiliation, select your affiliation then organisation, okay. तो जो ही आप लोगों ने आ, ये वाले ऑप्शंस फिल किए, then click here go to canvas registration. तो गाइस यहाँ पे अपना वैलिड ईमेल एड्रेस दीजिए, प्लस यहाँ पे आप, आपको दो ऑप्शन मिल रहे हैं, I am a new user plus I already have a free for teacher login. तो इन दोनों में से आप पहले वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिए, I am a new user. उसके बाद फुल नेम अपना प्लस चेक बॉक्स पे क्लिक कीजिए, I agree to the acceptable use policy, then enrol in course पे क्लिक कीजिए। गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो आप इस कोर्स के लिए एनरोल हो चुके हो। Then click on here, go to your dashboard. तो गाइज जो ही आप डैशबोर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे, अभी तो यहाँ पे आपको कुछ इस कोर्स के रिलेटेड कुछ भी इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी, क्योंकि जो ये वाला कोर्स है वो सेवेंथ ऑफ फेब्रुवरी से स्टार्ट होने वाला है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन है कोर्सेज वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक कीजिए आप, ओके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि जिस कोर्स के लिए आपने एनरोल किया वो यहाँ है। तो इस पर क्लिक करने के बाद, क्योंकि सेवेंथ ऑफ फेब्रुवरी से स्टार्ट होने वाला है, तो तभी से ये लाइव होगा ये ऑनलाइन कोर्स, फ्री कोर्स, जो कि अथाबास्का यूनिवर्सिटी ने आप लोगों के लिए एक फ्री कोर्स लाया है, जिसके लिए आपको कोई पैसा नहीं देना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद आपको डिफरेंट मॉड्यूल्स मिलेंगे, आपको दिखाया जाएगा कि आपको कैसे कंप्लीट करना है। तो वहाँ पे कंप्लीट करने के बाद जो ही आप सारे मॉड्यूल्स को कंप्लीट करोगे, आपको वहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा सर्ट गेट योर सर्टिफिकेट का ऑप्शन। तो उस पर क्लिक करने के बाद एक तो आपको दो सर्टिफिकेट मिलेगी, certificate of participation plus certificate of completion, बिल्कुल फ्री, एक भी पैसा नहीं देना है आपको। इसी तरीके से बाकी कोर्सेज भी है, उन लोगों के लिए आप रजिस्टर कीजिए, क्योंकि रजिस्टर अभी रजिस्ट्रेशन अभी ओपन है आप लोगों के लिए, फ्री रजिस्ट्रेशन है, फ्री सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड की जा रही है, एक वेरीफाइड सर्टिफिकेट आपको प्रोवाइड की जा रही है, वो कि Canadian University की तरफ से। तो जल्दी से आप इन कोर्सेज़ के लिए अप्लाई कीजिए और इनमें एनरोल कीजिए खुद को। ऑल राइट, तो this is all about the video. अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो like, share and subscribe my YouTube channel. Thank you so much.